हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरी चैनल मिस्टर एटॉक में। मेरा नाम है अंकित और दोस्तों आप अपने Voter id card में online correction कर सकते हो। correction कैसे करना है वो सारी डिटेल्स में यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों अगर आप अपना Name चेंज करना चाहते हो, अपना Voter id card एक जगह से दूसरी जगह transfer करना चाहते हो, आप अपना डेट ऑफ बर्थ चेंज करना चाहते हो, अपने हस्बैंड का Name आप लगाना चाहते हो अपने Voter id card में, तो कैसे करना है वो सारी डिटेल्स मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ दोस्तों। तो दोस्तों जल्दी से चलिए video को स्टार्ट करते हैं, लेकिन आप फर्स्ट टाइम मेरी चैनल को विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकॉन को ज़रूर क्लिक करना। गूगल में आना है, यहाँ पर टाइप करना है NVSP national water service portal पर क्लिक कर देना है। लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। यहाँ पर हमें नीचे स्क्रॉल करना है, लॉगिन एंड रजिस्टर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अगर आपका ऑलरेडी अकाउंट है तो यूज़र Name और पासवर्ड डाल के, कैप्चा डाल के आप लॉगिन कर सकते हो। अगर अकाउंट नहीं है आपके पास, don't have account register as a new user पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको अपना Mobile number फिलअप कर देना है, नीचे कैप्चा फिलअप कर देना है और सेंड OTP पे क्लिक करना है। Mobile number पे एक OTP आएगा, OTP यहाँ पर फिलअप कर देना है, वेरीफाई OTP पे क्लिक करना है। यहाँ पर आई हैव एपिक नंबर वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर देना है क्योंकि हमारे पास Voter id card है। एपिक नंबर यहाँ पर आपको डाल देना है, यहाँ पर ईमेल आईडी डाल दो, पासवर्ड यहाँ पर फिलअप कर देना है, दोबारा यहाँ पर पासवर्ड फिलअप करके रजिस्टर पे क्लिक करना है। सीधा आप लॉगिन वाले पेज पर रिडायरेक्ट हो जाओगे। रजिस्टर होने के बाद यूज़र Name में आपको अपना Mobile number या फिर ईमेल आईडी डाल देना है, पासवर्ड आपने जो भी डाला हो यहाँ पर फिलअप कर दो, कैप्चा फिलअप कर दो और लॉगिन वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है। लॉगिन हम हो चुके हैं, अभी हमें फॉर्म्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पर अभी कोई भी correction करना हो, चेंजेस करना हो तो फॉर्म 8 है वो सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर सारी डिटेल्स है वो मिल जाएगी आपको। सेल्फ, अगर आपका ही ये कार्ड है तो आप सेल्फ, फैमिली का है तो आप यहाँ पर फैमिली सिलेक्ट करके एपिक नंबर डाल के नेक्स्ट पे करके कर सकते हो। तो हम सेल्फ वाला कर रहे हैं क्योंकि ये मेरा ही खुद का कार्ड है। सिलेक्ट लैंग्वेज, यहाँ पर आपको अपना लैंग्वेज सिलेक्ट कर लेना है, किस लैंग्वेज में आप फॉर्म सिलेक्ट कर रहे हो। उसके बाद नीचे आ जाना है। यहाँ पर देखो तो यहाँ पर पहला ऑप्शन है शिफ्टिंग ऑफ रेसिडेंस। अगर एक सिटी से दूसरी सिटी में आप जाते हो तो यहाँ पर आपको शिफ्ट करवाना होगा Voter आईडी transfer. तो ये सिलेक्ट करते ही यहाँ पर नीचे आपको ऑप्शंस मिल जाएंगे। तो पहले यहाँ पर आपको स्टेट सिलेक्ट करना है, कौन से स्टेट में आप गए हो, और यहाँ पर आपको अपना डिस्ट्रिक्ट और उसके बाद असेंबली सिलेक्ट कर लेना है। और उसके बाद यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करके आपको अपना पूरा जो Address है वो फिलअप यहाँ पर कर देना है। जैसे आप Address फिलअप करोगे तो एक Address प्रूफ भी आपको अपलोड करना होगा। आपके पास Address प्रूफ होना चाहिए। Address प्रूफ में क्या क्या चाहिए, इंडियन पासपोर्ट, aadhar card और, और भी डिटेल्स है यहाँ पर, उनमें से कोई एक आपको अपलोड करना है। प्लेस डालना है, कैप्चा डालना है, ओके। और प्रीव्यू पे जैसे ही क्लिक करोगे तो आपको प्रीव्यू शो होगा। तो ये शिफ्टिंग का डिटेल्स था, ओके। अभी हम ऊपर चले जाते हैं। यहाँ पर देखो जो उप-, दूसरा ऑप्शन है वो मेन है, तो ये सिलेक्ट करते ही आपकी सारी डिटेल्स नीचे इनेबल हो जाएगी। यहाँ पर देखो आप अपना name, gender, date of birth, age, address, relation, टाइप वो सभी यहाँ से आप चेंज कर सकते हो, फोटोग्राफ सारी डिटेल्स, ठीक है। तो यहाँ पर नीचे देखो टिक मार्क का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, जैसे नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर हम सिलेक्ट कर लेते हैं पहला नेम, उसके बाद हमें जेंडर अगर चेंज करना है तो gender, date of birth change करना है तो टाइप ऑफ रिलेशन और नेम ऑफ रिलेटिव, तो हस्बैंड का नेम चेंज करने के लिए आपको ये दो ऑप्शंस सिलेक्ट करने होंगे। अगर पांचवा ऑप्शन आप सिलेक्ट करोगे तो नहीं कर पाओगे, क्योंकि हम एक टाइम में चार ही ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हैं। तो पहला है नेम, तो यहाँ पर आपको अपना नेम फिलअप कर देना है। अगर मैरिज के बाद आप अपना नेम चेंज हो चुका, आप नेम चेंज करना चाहते हो, अगर नेटिव लैंग्वेज में गलत आ रहा है यहाँ पर देखो तो आपको कीबोर्ड भी यहाँ पर दिया गया है, कीबोर्ड सिलेक्ट करके कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर आप अपना सरनेम डाल दो। उसके बाद यहाँ पर देखो डेट ऑफ बर्थ वाला भी ऑप्शन इनेबल है तो डेट ऑफ बर्थ डाल दो। रिलेटिव में यहाँ पर आप अपना हस्बैंड का नेम डाल सकते हो अपने फादर के नेम के अगेंस्ट। उसके बाद अपने हस्बैंड का सरनेम डाल दो और नीचे यहाँ पर रिलेशन टाइप में आप सिलेक्ट कर लो हस्बैंड, ठीक है। ये हो गया डिटेल्स आपके आफ्टर मैरिज का। उसके बाद सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स में आपको एज प्रूफ यहाँ पर डालना होगा, क्योंकि अगर आपने जो भी चेंजेस किया होगा, अगर आपने डेट ऑफ बर्थ चेंज किया है तो एज ऑफ प्रूफ, और नेम चेंज किया है तो नेम चेंज का भी प्रूफ यहाँ पर डालना होगा। टाइप ऑफ डॉक्यूमेंट्स में दिए गए हैं कौन सी डॉक्यूमेंट्स आप अपलोड कर सकते हो दोस्तों। तो ये थी आपकी नेम, डेट ऑफ बर्थ और टाइप ऑफ रिलेशन वाला डिटेल्स। अभी हम दूसरा भी सिलेक्ट कर लेते हैं। देखो Address, मोबाइल और फोटोग्राफ, ये भी अगर आप चेंज करना चाहो तो online कर सकते हो। तो यहाँ पर Address वाला देखो ऑप्शन है वो इनेबल हो चुका है। यहाँ पर आप अपना house number, street name, village name, post office name और यहाँ पर तहसील और पिन कोड यहाँ पर आपको डालना है। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे यहाँ पर Mobile number वाला ऑप्शन भी ओपन हो चुका है। यहाँ से आप अपना Mobile number हो चेंज कर सकते हो। अपलोड फोटोग्राफ वाला ऑप्शन भी यहाँ पर इनेबल हो चुका है। देखो यहाँ पर आप चूज़ फाइल करके यहाँ पर आप अपना फोटोग्राफ है अपलोड कर सकते हो। और यहाँ पर फिर से यहाँ देखो Address अगर चेंज किया है तो Address प्रूफ वाला भी ऑप्शन यहाँ पर ऐड आ जाएगा। यहाँ से Address भी आपको अपलोड करना होगा और प्रूफ ऑफ चेंज नेम, अगर नेम भी आपने चेंज किया है तो ये भी आपको अपलोड करना होगा। तो दोस्तों टाइप्स ऑफ डॉक्यूमेंट में यहाँ पर जैसे डॉक्यूमेंट्स मैंने बताया वैसे यहाँ पर आपको अपलोड कर देने हैं, सिलेक्ट कर लेने हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना प्लेस डाल देना है, कैप्चा फिलअप कर देना है और प्रीव्यू पे क्लिक करना है। यहाँ पर प्रीव्यू में आपको दिखाई देगा आपने जो भी डिटेल्स है वो अपडेट की हो सारी डिटेल्स यहाँ पर आएगी। तो जो भी आप अपडेट करना चाहते हो वही ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है और आपको सही लगता है यहाँ पर कि आपने सारी डिटेल्स सही फिलअप की है तो आपको सबमिट करना है। अगर गलत की है तो बैक करके आप इसको करेक्ट कर सकते हो। तो हम सबमिट पे क्लिक करेंगे तो देखो आपको एक यहाँ पर रेफरेंस आईडी जनरेट दिया जाएगा। तो ये आईडी के थ्रू आप अपनी एप्लीकेशन को ट्रैक कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको ट्रैक का स्टेटस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है अपना जो ट्रैकिंग है वो डिटेल्स जानने के लिए। तो यहाँ पर आपको अपना स्टेट सिलेक्ट कर लेना है और रेफरेंस आईडी यहाँ पर पेस्ट कर देना है और ट्रैक स्टेटस पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर देखो एप्लीकेशन और सबमिटेड हो चुका है। अभी यहाँ पर जो भी प्रोसेस आगे होगा आपको बताया जाएगा। और दोस्तों ये अपडेट होने में 45 टू 60 डेज़ लगते हैं। अप्रूव होने के बाद जो नया voter id card है वो आपके Address पर 15 डेज़ या फिर 20 डेज़ में बाय पोस्ट पहुंचाया जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने voter id card को online correction कर सकते हो। जो भी डिटेल्स मैंने बताया, अगर कोई भी क्वेरी आपको लगती है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, मैं आपकी हो सके उतनी मदद कर दूंगा दोस्तों। video अच्छा लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब ज़रूर करना, बेल आइकॉन को ज़रूर क्लिक करना। Thank you so much for watching.